Welcome everyone, बहुत बड़ी गुड न्यूज आ रही है CSIR Central Institute of Medicinal and Aromatic Plants की तरफ से, जहां पर उनकी बम्पर वैकेंसी को ऑर्गेनाइज कर दिया गया है। अब यहां पर सभी डोमेन के स्टूडेंट्स एलिजिबल बनने वाले हो। एग्रीकल्चर, बॉटनी, बायोमेडिकल, बायोटेक्नोलॉजी हो गया, फार्मास्यूटिकल्स हो गया, फार्माकोग्नसी हो गया, और भी बहुत सारे डोमेन के स्टूडेंट्स यहां पर एलिजिबल बनने वाले हो। 15 डिफरेंट पोस्ट बनने वाले हैं। Junior research fellowship, senior research fellowship, senior project development, project associate की बहुत सारी पोस्ट है। तो ऐसे काफी सारे डिपार्टमेंट्स के अंदर आप लोग वर्क कर सकते हो। स्टाइपेंड अप टू 50,000 बनने वाली है according to your qualifications and आप किस पोस्ट के लिए जा रहे हो, सैलरीज वेरी करने वाली है और ये आपकी मंथली सैलरी बनने वाली है। Experience top notch, stipend best of the best, HRA का सपोर्ट और भी बहुत सारी चीजें यहां पर प्रोवाइड की जाएगी। अगर आप लोग इस चैनल के ऊपर पहली बार आ रहे हैं, प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फॉर फर्दर मोर अपडेट्स। नीचे डिस्क्रिप्शन में अंडर अप्लाई लिंक स्क्रॉल करते हुए नीचे जाइए, under apply link you will find this apply link. एक चीज मैं आप लोगों को अभी समझा देता हूं, ये सारी की सारी वैकेंसीज रिपीट होते रहती है। एवरी 3 और 4 मंथ के बाद ये चीजें रिन्यू होती है, जहां पर न्यू प्रोजेक्ट्स, न्यू डिटेल्स, बहुत सारी चीजें वहां पर अपडेट होती रहती है। रिपीट करूंगा, चीजें अपडेट होती रहती तो don't go for the application date और and then, just check this apply link. यहाँ पर आपको डेट बता दिया जाएगा, पोस्टेड ऑन, और उसके हिसाब से आप लोग चीजें समझ लीजिए। डिटेल्स क्लियर हो गई। सबसे पहली चीज है, यहाँ पर आप लोग नोटिफिकेशन वाले टैब के ऊपर क्लिक कीजिए। उसके बाद आपके सामने ये इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन ओपन होने वाला है। पहली चीजें मैं आप लोगों को समझा देता हूं, ये सारी की सारी चीजें वॉक इन इंटरव्यू बेस्ड रहने वाला है। ऑफिशियल वेबसाइट है ना, यहाँ पर चेक कर लेना अभी रिसेंट में क्या आया है, उसके अकॉर्डिंग चीजें समझ में आ जाएगी। अब ये जो वॉक इन इंटरव्यू है अठारह तारीख को होने वाला है, बीस पच्चीस दिन का भी फिलहाल में टाइम है, तब तक आपको भी अपडेट प्रोवाइड कर दी जाएगी। समझे, वॉक इन इंटरव्यू बनने वाला है। अब वॉक इन इंटरव्यू कहाँ पे रहेगा, तो ये जो ऊपर एड्रेस दिया गया है, इस एड्रेस के ऊपर आप लोगों को विजिट करना है। बट उसके पहले बहुत सारी चीजें आपको अरेंज करनी पड़ेगी, तो वो भी डिटेल्स आप लोग समझ लीजिए। हर साल हर साल अलग अलग कह लो लेबोरेटरीज में अलग अलग जगहों पर बहुत सारी ऐसी वैकेंसी CSIR की तरफ से ऑर्गेनाइज की जाती है और बहुत ज़्यादा बच्चे जाते हैं, अराउंड थाउजेंड्स में बच्चे जाते हैं, जिनमें से शॉर्टलिस्टिंग थोड़ी डिफिकल्ट हो जाती है। थोड़ा बहुत आपको आइडिया पड़ गया रहेगा। फायदा क्या है, इंपॉर्टेंट चीज, you get a prior knowledge और टॉप नॉच लेबोरेटरीज के अंदर आपको वर्क करने का मौका मिल जाता है इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से, तो आप खुद समझ सकते हो किस तरीके की फैसिलिटीज रहेगी। पहला फायदा। दूसरा फायदा, तगड़ा स्टाइपेंड। तगड़ा स्टाइपेंड यहाँ पर आप लोग स्क्रॉल करके देख लीजिए, stipend per month 42,000 plus support of HRA as plus funding agency. Funding agency की तरफ से आप लोगों को एचआरए का भी सपोर्ट प्रोवाइड कर दिया जाता है। अगर आप कहीं और रहते हो, लाइक लखनऊ के अगर आप बाहर रहते हो, तो आपको एचआरए का भी सपोर्ट मिलने वाला है। अब इससे ज्यादा क्या ही चाहिए किसी को, समझे। डिटेल्स हम समझते हुए चलते हैं। जहां पर सबसे पहली चीज है कि ये सारी की सारी चीजें अठारह तारीख को बेस होने वाली है।
जहां पर जहां पर चीजें बनने वाली है, रिसर्च एसोसिएट सबसे बड़ा पोस्ट बनता है रिसर्च एसोसिएट, उसके बाद है senior research fellowship, junior research fellowship, senior project associate, project associate phase one and two बनने वाला है, साथ ही में प्रोजेक्ट असिस्टेंस, ऐसे करके इतने सारे पोस्ट बनने वाले हैं। डिटेल्स क्लियर हो गई, सारी की सारी चीजें तो मेंशन कर दी गई है। नीचे आप लोगों को स्क्रॉल करना है। अब हर एक पोस्ट में क्या क्या इंपॉर्टेंट फैक्टर है, सिर्फ उनके ऊपर ही बात की जाएगी, वरना वीडियो बहुत लंबा बन जाएगा। सीरियल वाइज आप सारी की सारी चीजें देख सकते हो। टोटल यहाँ पर आप लोगों को काफी सारे पोस्ट बनने वाले, पंद्रह के करीब टोटल इन पोस्ट बनने वाले हैं। सभी में सैलरीज डिफरेंट डिफरेंट बनती है। हाँ, एचआरए का सपोर्ट 90 टू 95% टाइम्स प्रोवाइड किया ही जाएगा, समझे। तो पहला जो पोस्ट बनने वाला है, देखो रिसर्च एसोसिएट का जैसे मैंने बता दिया तो बड़ा पोस्ट बनता है, तो उसके हिसाब से चीजें बनने वाली है। अब रिसर्च एसोसिएट प्रोजेक्ट में जहां पर मैक्सिमम एज आपकी 35 बनने वाली है, essential qualification PhD in agriculture botany with one year of knowledge of cultivation and popularisation of medicinal and aromatic plants. चीजें क्लियर हो गई। अगर आपका इस किसी भी डोमेन में है या फिर आपने अगर पीएचडी भी किया रहेगा तो भी काफी हद तक तो आपका काम हो जाएगा, समझे। उसके बाद यहाँ पर मेंशन कर दिएगा स्टाइपेंड आपको किस तरीके का मिलने वाला है, टॉप नॉच बनने वाला है। डेट अठारह एक दो हजार तेईस साढ़े नौ बजे से चीजें स्टार्ट होने वाली है। मैं सजेस्ट करूंगा प्लीज आप लोग नौ बजे तक वहां पर पहुंच ही जाइए, इससे लेट मत कीजिए। साढ़े नौ समझ के मत जाइए, वहां पर बहुत सारे और प्रोसीजर्स होते हैं। आपका एक आईडी कार्ड क्रिएट वगैरह किया जाता है, आगे एक फॉर्म भी है जिस फॉर्म को आपको फिल करके वहां पर दिखाना पड़ता है, उसके बाद आपको टोकन नंबर्स दिए जाते हैं। ऐसी बहुत सारी चीजें यहाँ पर इंक्लूड की जाती है। तो मेक श्योर कि आप लोग टाइम से काफी जल्दी पहुंच जाए तो दिक्कत नहीं बनने वाली, समझे। फिर नीचे आप लोग स्क्रॉल कीजिए, देखो हर एक डोमेन रिलेटेड, अब जैसे यहाँ पर एग्रीकल्चर Botany पूछा था, वैसे सेकंड उसमें एग्रीकल्चर Botany, फिर यहाँ पर एमएससी वालों को इंपॉर्टेंस दी गई है, उसके बाद एग्रीकल्चर एक्सटेंशन रिलेटेड चीजें हैं, एमएससी इन Botany और बहुत सारे डोमेन्स हैं। हर एक का वर्क लोकेशन कभी कभी चेंज होता है। अब जैसे ये पोस्ट है तो इसके लिए जो वर्क लोकेशन है वो गुवाहाटी आसाम बनने वाला है, तो वर्क लोकेशन चेंज हो सकते हैं, बट इंटरव्यू का जो है वो सारी की सारी चीजें लखनऊ बेस ही बनने वाली। चीजें क्लियर हो गई, या फिर आप इनका नाम वगैरह डाल करके इनकी डिटेल्स भी ले सकते हो, या फिर आप इनको फर्दर कॉन्टैक्ट करके भी और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। रिक्वायर्ड रहेगा कमेंट कर देना, मैं इनके कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी आप तक शेयर कर दूंगा, समझे। अब जैसे समझो फॉर एग्जांपल एक अगला पोस्ट बनता है जहाँ पर masters degree in chemistry, different domain आ गया, pharmaceutical chemistry, industrial chemistry, analytical chemistry, pharmacognosy और इक्विवेलेंट डिग्री, मतलब फार्मा की किसी भी डिग्री रहेगी तो ऑलमोस्ट तो आपका काम हो ही जाएगा। जाइए, मैं इतना ही कहूंगा, जाइए, गेट that damn experience की how things work. बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो ऐसी पोस्टिंग्स में अप्लाई नहीं करते हैं। आप जाइए, एक्सपीरियंस लीजिए, फायदा जबरदस्त बनने, समझे। सिलेक्ट हो गया अच्छी बात है, नहीं तो you will be getting that damn experience ना। एक्सपीरियंस के पहले जाइए। काफी सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो इन चीजों में अप्लाई नहीं करते, फिर जब गलती से अप्लाई करने का सोचेंगे तो सिलेक्ट नहीं होते हैं। क्यों? क्योंकि एक्सपीरियंस नहीं था कि किस तरीके से क्वेश्चनिंग्स की जाती है, क्या डिटेल्स बनती है, वो पता ही नहीं रहता है, तो यही दिक्कत होती है। इसीलिए मैं हमेशा से कहते आ रहा हूँ, जहां पर भी वैकेंसी दिखे अप्लाई करो, सिलेक्ट होते हो अच्छी बात है, but you will get that experience ना कि किस तरीके से सिलेक्शंस की जाती है।
समझिए, सारे के सारे पोस्ट को चेक कर लेना, ऑलमोस्ट सभी के सभी स्टूडेंट्स को यहाँ पर अप्लाई करने का मौका मिलने वाला है। अब इंपॉर्टेंट पार्ट जो बनता है नीचे हम सीधा उसके ऊपर बात कर लेते हैं, जहाँ पर general terms and condition please आप लोग चेक कर लीजिए। इनिशियल पीरियड जो बनने वाला है वो एक साल का बनने वाला है और जो मैक्सिमम रहेगा वो पाँच साल का बनने वाला है। ये टेम्पररी बेस्ड है, बट आपके पास वो डैम एक्सपीरियंस इंपॉर्टेंट जो बनता है वो चीज़ें तो आ जाएगी, इंपॉर्टेंट सर्टिफिकेट रहेगा, स्टाइपेंड रहेगी। किसी भी कंपनी में अगर आप फर्दर अप्लाई करने के लिए जाओगे, CSR में परमानेंट पोस्टिंग्स भी आती है, उनकी भी अपडेट दी जाएगी। उनमें जब आप अप्लाई करोगे तो फायदा बनेगा कि नहीं बनेगा? मुझे तो यही चीज़ें मैं हमेशा से समझाते आ रहा हूँ। Why our biotechnology domain is lacking behind, क्योंकि 90% of the students don't know कि how exactly things work. Degree है हमारे पास, उसका फ़ायदा क्या, कहाँ पर अप्लाई करेंगे, क्या करेंगे, नहीं पता होता है। ऐसी जो पोस्टिंग्स आती है उनमें अप्लाई करने के लिए जाइए। बहुत कम ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो इन चीज़ों में जाते हैं। क्यों जाते नहीं है? 90% of the students work for कि नहीं हमें परमानेंट के लिए जाना है, तो मत जाइए, कोई दिक्कत की बात नहीं। परमानेंट को सपोर्ट करने के लिए ऐसी जो चीज़ें लगती है ना, वो नहीं होती है स्टूडेंट्स के पास, समझे? इसीलिए मैं कहूँगा go for the things, experience मिल जाएगा, काफ़ी ज़्यादा फायदा बनने वाला है, समझे? टेम्पररी बेस के बेस से सारी की सारी चीज़ें बनने वाली है। वॉक इन इंटरव्यू के अंतर्गत सारी की सारी चीज़ों को रख दिया गया। अगर आप कोई कास्ट कैटेगरी वगैरह से बिलोंग करते हो तो आप लोगों को पाँच से तीन साल के करीब का कुछ एज रिलैक्सेशन मिलने वाला है, इससे ज़्यादा कुछ और फायदा मिलने नहीं वाला है। नीचे आप लोगों को स्क्रॉल करना है और भी काफ़ी सारी डिटेल्स यहाँ पर मेंशन कर दी गई है। जो भी एप्लीकेशन को सबमिट करना है वो भी डिटेल्स में फर्दर बता देने वाला, उनके बेस के ऊपर से काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर इंक्लूड की जाएगी, समझे? एक्सपीरियंस जहाँ पर रिक्वायर्ड है वहाँ पर थोड़ा बहुत रहेगा तो काफ़ी हद तक काम चल ही जाता है, समझे? कोविड के जो भी नेसेसरी नॉर्म्स एंड ऑल है वो सारी की सारी चीज़ें आप लोग समझ लेना। टी ए डी ए प्रोवाइड नहीं किया जाएगा इंटरव्यू प्रोसेस के लिए, बाकी फ्यूचर में जो रहेगा वो सारी की सारी चीज़ें तो आपको प्रोवाइड की जाएगी। नो रिक्वेस्ट फॉर ऑनलाइन, जो भी आपके इंटरव्यूज है सारी के सारे ऑफलाइन होने वाले, तो रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट करके कुछ मतलब नहीं बनने वाला, समझे? बाकी सारी डिटेल्स यहाँ पर मेंशन कर दी जाएगी लखनऊ के हेड ऑफिस के थ्रू, ये सारी की सारी चीज़ों को फॉरवर्ड किया गया है। उसी के नीचे आप लोगों को यहाँ पर देखो रजिस्ट्रेशन फॉर्म करके दिया गया है, जिसके अंतर्गत आपको ये सारे का सारा फॉर्म मिलने वाला है। फिल करना थोड़ा अच्छी तरह से इन चीज़ों को फिल करना, आप प्रिंट निकाल करके भी चीज़ों को फिल आउट कर सकते हैं, या फिर आप इसमें ही फिल करके फिर प्रिंट निकालना है, तो आपके ऊपर चीज़ें डिपेंड करती हैं। सारी की सारी चीज़ों को फिल करना, अंडरस्टैंड करना क्या क्या चीज़ें आप लोग भर रहे हो। देखो अगर आपने डी फार्म किया रहेगा तो आप डिप्लोमा इफ एप्लीकेबल के अंतर्गत सारी की सारी चीज़ें फिल करते हो, लैब एक्सपीरियंस और ऑन सारी की सारी चीज़ें आप लोग यहाँ पर मेंशन कर सकते हो। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर यस करके मेंशन कर सकते हो, नो करके आप मेंशन कर सकते हो, फिर नो करके स्लैश डाल सकते हो सर्टिफिकेशन कोर्सेज, तो इससे भी काफ़ी हद तक काम हो जाएगा। जो स्टूडेंट्स ने हमारे सर्टिफिकेशन कोर्सेज लिए रहेंगे उनको भी काफ़ी हद तक फायदा बन जाएगा। फिर सिग्नेचर एंड ऑल करके आप लोगों को इस फॉर्म को, साथ ही में जो भी आपकी डिग्रीज एंड ऑल हैं, आपके रिसर्च पेपर्स हैं, आपने जो भी चीज़ें की रहेगी उनका भी आपको प्रूफ वहाँ पर ले जाना पड़ेगा। एक दिन के अंदर सारी की सारी चीज़ें हो जाती है तो ज़्यादा दिक्कत नहीं बनेगी। अगर आप वन गो में जाके आ सकते हो तो और अच्छी बात बने, समझे? बाकी सारे डिपार्टमेंट से रिलेटेड भी अपडेट्स प्रोवाइड की जाएगी। नीचे कमेंट कर दो और कौन-कौन से आप लोगों को वैकेंसीज के बारे में अपडेट्स रिक्वायर्ड है। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही था, मिलते एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।